हेलो गाइज आज मैं आपको कोचिया के सीट को ग्रो करने के लिए बताऊंगा तो आप इस वीडियो को पुरा अन तक जरूर देखेगा यह देखे मेरे हाथ में कोचिया का सीट है गाइज आपको जो कोचिय का सीट ग्रो करने का टाइम है मीड फर्वडी फर्वडी के बीच से आप ग्रो कर सकते हैं 10 फरवड़ी 15 फरवड़ी के बाद से लेकर मार्च का फर्स्ट वीक पहला सप्ता या दूसरा सप्ता तक भी आप ग्रो कर सकते हैं आपको उस टाइम तक ग्रो कर सकते असानी से ग्रो हो जाएगा गाइस अ क्या बना दिया जंदा टाइप का तो यह स्व्वाईल मीडिया है जो कि मैं सीड को ग्रो करने के लिए बताओंगा इसी तो ilmaidya में में ग्रो करूंगा आपको बताते हूं क्या क्या मैंने लिया है और क्या कॉइंटिटी है तो ये कोको पीठ है 30% सेंड है 40% रिवर सेंड या कंस्ट्रक्शन सेंड और फिर ये कावडंग कंपोज्ड है ये भी 30% है इसके जगा आप वर्मी कंपोज्ड भी यूज़ कर सकते है जो आपके पास एबलेबल हो गाइज मैंने इसे मिक्स कर लिया और ये देखे मेरे हाथ में ये क्या है ये है एंटी फंगल पाउडर इसे मैं इस मीडिया में मिक्स कर लूँगा ताकि कोई भी फंगस अटैक ना हो सीड में ये मैं वन टी स्पून लिया हूँ आप आपका जितना मतलब की स्वाइल है उस अनुसार से आप लेंगे अगर ज्यादा स्वाइल होगा तो आप ज्यादा यूज करिएगा ये तो मेरा थोड़ा सा ही है इसलिए मैं वन टी स्पून लिया गाइज मैं सीड को ग्रो करने के लिए देखिए मैंने ये स्वीट का जो डपा आता है वह मैं यूज कर रहा हूं आप कोई भी कंटेनर यूज कर सकते यह सबसे इजी एबलेबल हो सकते आपके पास तो आप यहीं यूज करें इसमें मैं भर लेता हूं स्वाज मीडिया और भर भरने से पहले आप ध्यदिशी देखिए इसमें कई सारे मैंने ड्रेनी द Axis यूज कर ताकि शीड नहीं हो तो आपका सीड रोटे हो आप मैं आई मैंने ने लिया इसे आपको थुख्थवा दूरी पर स्प्रिंकल कर देना है देखिए इस तरह सरuted गाइस अब मैं इसमे बट रिंग कर देता हूं और आपको वातरीं जो करना आइ स्प्रिंकल से करे स्प्रिंकलर से नहीं तो आपका जो सीड वह बाहर निकल आएगा तो जर्मिनेशन नहीं होगा और आपने गौड कर वह मैंने आपको बताए मैं सीड को ढखने के तो कोई दिक्कत नहीं है इसे ढखना आपको जरूरी नहीं ये खुद से जर्मिनेट हो जाएगा लेकिन अगर आप आउट्डोर रखने है तो आपको ढखना पड़ेगा इसके उपर हलका सा एक लेयर लगाना होगा एक और लेयर नहीं तो आपको इसे इस तरह से आपको करना होगा इसे क्या होगा उसके बाद फिर इसे फलके हाथों से दबा दे यह जो सीड़े अंदर चला जाएगा अगर आप चाहे तो इसे न्यूज पेपर से ठक सकते हैं नहीं तो ऐसे आप नहीं तो ऐसे ओपन में ही छोड़ सकते कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आपक को यह ध्यान रखना होगा कि इसका जो स्वाइल है ड्राइ नहीं होना चाहिए शूखना नहीं चाहिए इसकी मिट्टी जो है और वाटरिंग आची तरह से मैं कर दूँगा कि मैं ढूर्यलगे को में ईंड़या व्योग गया आपको जो है यह जो सर्णी में मैं ग्रो ऺया उसने आपको इस तरह سे ढखना है और इसे साईड से आप किसी धागे से बांद दीजेगा प्लास्तिक हो या निउस पेपर इस तरह से बांद दीजेगा तो आपको डेली वाटरिंग करने का जोड़त नहीं पड़ेगा और एक वाटरिंग अच्छी तरह से कर दीजेगा तो फिर तीन दीन के बाद इसे आप हटा दीजेगा तो आप देखेंगे इसमें कई सारे जर्मिनेशन आए हुए रहेंगे न्यू न्यू प्लांट निकल जाएंगे सीडलिंक्स फिर उसके बाद फिर आपको इसे सेमिसेड में रखना है मैं इसे पॉली हाउस में रख दूंगा अगर पॉली हाउस ना हो तो आप ऐसे किसी भी सेमिसेड डेडिया पर रख सकते हैं जहां आपकी धूप ना आए गाइज यह देखिए यह जो छोटा सा आपको प्लांट दिखा यह यह जो मैं दिखा रहा हूं यह कोचिया का प्लांट है जर्मिनेशन होने के पाद कुछ इस तरह से दिखेगा यह मैंने चार दिन पहले ही ग्रोग किया था तो यह देखिए अब छोटा सा सीडलिंग तया लगे था की लिफ प्रॉपागेशन कैसे किया जाए अगर वह वीडियो आप नहीं देखे तो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं और यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज यह वीडियो को लाइक करे और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो चैन